हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ECST10 के 15 मैच के बारे में जो कि खेला जाएगा Bonn Blue Stars versus Aachen Rising Stars के बीच में शाम को चार बजे। वेन्यू रहने वाला है बायरे अर्डिजिन क्रिकेट ग्राउंड कैलफेड जर्मनी में यह मैच आपको देखने को मिल जाएगा। इस मैच की पिच रिपोर्ट की हम बात करते हैं तो देखो गाइज, मैं आपको बहुत बार बताया हूँ कि टी टेन के मैचों में पिच रिपोर्ट मैटर नहीं करता है, कौन कब क्या परफॉर्मेंस देके चला जाए। ठीक है, एक ओवर में आपको चार छक्के भी देखने को मिल सकते हैं, एक ओवर में आपको यहाँ पर तीन विकेट भी देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, एवरेज स्कोर की मैं यहाँ पर बात करूँ तो गाइस सौ के समथिंग हमें नॉर्मली यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब देखो आज की इस वीडियो में आपको मैं क्या-क्या बताने वाला हूँ तो ये आपके सामने रहे टॉप फिफ्टीन जीएल प्लेयर जो कि आपको रोटेट करने हैं अपनी जीएल टीम में। ठीक है, दो जीएल कॉम्बिनेशन जो फिफ्टीन प्लेयर्स आपको मैं बताऊंगा जीएल के लिए, उनको आप दो कॉम्बिनेशन में डिवाइड कर सकते हो, टॉप जीएल एसएल सीवीसी। देखो ये मैच स्मॉल लीग के लिए भी अच्छा है, बस लिटिल रिस्क लेना होगा हमें। ठीक है, क्या लेना वो भी आपको मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा। टॉप फिक्स प्लेयर, ठीक है, मतलब ये जैसे मान लीजिए पाँच या छः प्लेयर हो गए पंद्रह में से, उनको आपको हर टीम में लेना। आप दस टीम बनाओ, पाँच टीम बनाओ, छः टीम में बनाओ, उनमें ये पाँच से छः प्लेयर हमेशा फिक्स लेने आपको। ठीक है, चार डिफरेंशियल सीवीसी। अब देखो फाइनल अपडेट जो भी होगा टी टेन के मैचों में वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको वीडियो के description plus first comment section में टॉप पर पिन किया हुआ मिलेगा लिंक, वहां से आप इजी में ज्वाइन हो सकते हो। अगर यूट्यूब चैनल पे आप नए हैं तो गाइस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे बेस्ट एनालिसिस वीडियो मैं आपके लिए कंटिन्यू लाता रहूँगा टी टेन के मैचों में। देखो ये वीडियो भी आप लोग कंप्लीट देखने की कोशिश करना, तभी आप लोगों को पता चलेगा कि एक्चुअली मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। ठीक है, किस प्रकार का मेरा एनालिसिस रहता है। ठीक है, देखो टाइम आपको देना ही पड़ेगा। ठीक है, अब देखो कॉम्बिनेशन की मैं बात कर लेता हूँ गाइस, यहाँ से आप देखो एक विकेट कीपर है, तीन बैट्समैन हो गए, तीन ऑलराउंडर, चार बॉलर्स के साथ आप जा सकते हो, या एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, चार बॉलर, तीन बॉलर्स के साथ इस मैच में आप इस कॉम्बिनेशन से जा सकते हो। दोनों टीमों की लास्ट चार मैचों की हम स्टेट देखेंगे। ठीक है, आचेन राइजिंग स्टार्स टीम की मैं बात कर लेता हूँ, वरुण रेड्डी। देखो यहाँ पर देखो फर्स्ट मैच में छत्तीस रन, फिर बयालीस रन, फिर हम लास्ट चार मैचों की बात करें तो आउट ऑफ फॉर्म। ठीक है, शुरुआत के दो मैचों में अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दिया, फिर लास्ट चार मैचों की हम बात करें तो एवरेज छह से सात का इनका आ गया। ठीक है, अखिल की हम बात कर लेते हैं नौ रन, उन्नीस रन, मतलब इनका भी एवरेज परफॉर्मेंस है। जेन्युल हसन की मैं बात कर लेता हूँ, देखो अपनी टीम के लिए हम दो ओवर भी डाल रहे हैं, साथ में देखो यहाँ पर विकेट भी लेके जा रहे हैं। ठीक है, बैटिंग से भी हमें पॉइंट देख के जा रहे हैं। ठीक है, एवरेज हम मान सकते हैं इनका पंद्रह से बीस का एवरेज आ रहा है। ठीक है, चार मैचों में। ठीक है, उस्मा अली की मैं बात कर लेता हूँ, देखो अड़तीस रन की पारी भी खेला है, फिर देखो तेरह रन, फिर इकतीस रन। ठीक है, बढ़िया प्लेयर मेरे को लग रहे हैं। धवल गोयानी की मैं बात कर लेता हूँ, देखो अपनी टीम के लिए पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, देखो एक एक ओवर डाला है। ठीक है, साथ में हमें बैटिंग से भी पॉइंट दिला सकते हैं अगर बैटिंग आएगी तो इनकी। इजाज हाशमी की मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ से देखो अपनी टीम के लिए कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं, बैटिंग का मौका मिलेगा तो पाँच से दस रन का योगदान देख के जा सकते हैं, विकेट भी लेके जा रहे हैं। देखो यहाँ पर दो ओवर में चार विकेट भी लिए इन्होंने। ठीक है, मुबैशर इनायत की मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ से देखो अपनी टीम के लिए कंप्लीट ओवर डालेंगे दो ओवर। ठीक है, यहाँ पर देखो पार्ट टाइम के लिए एक एक ओवर भी डाला है। ठीक है, उस्मान श्रीजाद की मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ से दो ओवर डाले, एक विकेट लेके गए हैं, ठीक है। फहद खान की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में दो ओवर डाले थे, एक भी विकेट नहीं लिया, उससे पहले एक ओवर डाला है। मुबेशर हसन की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में दो ओवर कंप्लीट डाले, एक विकेट इन्होंने लेके गए। बेंच प्लेयर की हम बात करें, टक्यूर खान की मैं बात कर लेता हूँ यहाँ से, तो अपनी टीम के लिए कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं, साथ में विकेट भी लेके जा रहे हैं एक से दो, और बैटिंग का मौका मिल रहा है तो ये बैटिंग से भी पॉइंट हमें दिला सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। शॉर्टलिस्ट समरी में कौन से प्लेयर निकल के आ रहे हैं आर्चेन राइजिंग स्टार की टीम से? वरुण रेड्डी हार्ड हिटर बैट्समैन है, जैसा कि मैंने आपको बताया ऊपर, ठीक है। जैनुल हसन, उस्मान अली, इजाज हाशमी, धवल और मुबेशर इनायत में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। मुबेशर हसन या फहद खान में से देखो लास्ट मैच में दोनों ही प्लेयर्स ने दो दो ओवर डाले थे, ठीक है। तक्यूर हसन मस्ट पिक होंगे अगर खेलते हैं तो इस मैच के अंदर, ठीक है। बॉन बॉन ब्लू स्टार्स की हम बात कर लेते हैं यहाँ से, एमडी शफीउल्ला की मैं बात कर लेता हूँ तो देखो 11 रन, 7 रन, 6 रन, 22 रन का पारी खेला लास्ट चार मैचों में, ठीक है। हीरोन खान की मैं बात कर लेता हूँ यहाँ से, अपनी टीम के लिए कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं, बैटिंग से भी एक एक मैच में 40 रन 9 रन की पारी खेली है। और हम बात करें बाकी तीन मैचों में एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। विकेट में से भी हमें बॉलिंग से भी इतना खास हमें नहीं करके दिखा रहे हैं, ठीक है। आलम शाह की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में अठारह रन का योगदान दिया था नंबर तीन पर आके। असद महमूद की मैं बात कर लेता हूँ यहाँ से, अपनी टीम के लिए कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं, विकेट भी लेके जा रहे हैं, साथ में बैटिंग का मौका मिला तो बैटिंग से भी हमें अच्छे खासे पॉइंट दिला के जा रहे हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इस टीम से। और मैं भी आप लोग जीएल टीम में इनको सीवीसी बना सकते हो, सेफ सीवीसी में भी आपको ये ऑप्शन में दिखाई देंगे, ठीक है। साबिर अली की मैं बात कर लेता हूँ यहाँ से, दो मैच खेले, दोनों मैचों में दो दो ओवर डाले हैं, साथ में बैटिंग से भी हमें पॉइंट दिला के जाएंगे ये, तो दो विकेट एक विकेट इन्होंने लिया है। जाहिर अब्बास की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में नंबर छह पर बैटिंग करने आए थे, विकेट कीपर सेक्शन में आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो 20 रन, 6 रन, 2 रन का पारी ये खेल के गए हैं। फार्मूला मैखेल की मैं बात कर लेता हूँ, देखो अपनी कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं और विकेट आप लोग देख सकते हैं दो से तीन विकेट निकाल के लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। राणा सिंह की मैं बात कर लेता हूँ, अपनी टीम के लिए कंप्लीट दो ओवर डाल रहे हैं, ठीक है। एक मैच में तीन विकेट लिया, बाकी में एक एक विकेट लेके गए, एक बार विकेट ले रहे हैं। तो शॉर्टली समरी में कौन से प्लेयर आ रहे हैं बॉर्न ब्लू स्टार्स की साइड से? हिरोन खान अच्छा ऑलराउंडर है, असाद महमूद हो गए, रंजीत राणा सिंह हो गए, फरमुल्ला मिखाइल हो गए, साबिर अली लास्ट दो मैच में से चार ओवर डाले हैं। आलम शाह की मैं बात करूँ तो लास्ट मैच में नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए हमें दिखाई दिए थे। एमडी शफीउल्ला की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में चार मैच में ओपन कर रहे हैं, बट परफॉर्मेंस इतना खास हमें देखने को इनसे नहीं मिला, जैसा कि आप लोगों को मैंने ऊपर बताया, ठीक है। जाहिर अब्बास लास्ट मैच में नंबर सात पर बैटिंग करने आए थे। अब देखो कुछ फिक्स प्लेयर हैं जिनको आपको हर टीम में अपनी लेना है, ग्रांड लीग टीम में लेना है, ठीक है। असाद महमूद, हिरोन खान, जैनुल हसन, इजाज हाशमी और फरमूला।
अब देखो टॉप 15 प्लेयर्स की हम बात कर लेते हैं जिनको आपको जीएल में रोटेट करना है। जाहिर अब्बास या अखिल में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। विकेट कीपर सेक्शन में आपको दिखाई देंगे। बैटिंग सेक्शन में हम बात कर लेते हैं, चार प्लेयर आपको बता रहा हूँ, तीन प्लेयर आपको लेके जाने हैं। असाद महमूद, वरुण रेड्डी, धवल या शाह आलम में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। तो टोटल यहाँ से हमारे चार प्लेयर निकल के आ चुके हैं। बाकी के जो सात प्लेयर हैं वो आपको allrounder section plus bowling section में लेना है, ठीक है। यही आपको अच्छा खासा विन करवा के देंगे, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में हमारे पास पांच प्लेयर है जिनमें से आपको चार या तीन प्लेयर ट्राई करने हैं। हिरोन खान, उस्मा अली, साबिर अली, मुबेसर इनायत, ठीक है, एमडी सफीउल्ला। अब बॉलिंग सेक्शन में हम बात कर लेते हैं, रंजीत सिंह हो गए, फॉर्मूला हो गए, ठीक है, इजाज हाशमी, जैनुल हसन, फयाद खान या मुबेसर हसन में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो अपनी जीएल टीम में, ठीक है। सेफ सीवीसी की मैं बात कर लेता हूँ, ये देखो यहाँ पर हिरोन खां सेफ सीवीसी में, असाद महमूद, दोनों ही प्लेयर आपको सेफ सीवीसी में दिखाई देंगे। डिफरेंशियल और रिस्की सीवीसी की मैं बात कर लेता हूँ, कौन आप इस मैच में बना सकते हो। Varun Reddy very risky CVC होंगे, इजाज हाशमी डिफरेंशियल हो सकते हैं, जैनुल हसन डिफरेंशियल, ठीक है। तक्यूर खान अगर खेलते हैं तो इस मैच में रिस्की सीवीसी आप अपने टीम में बना सकते हो। देखो अगर सेफ सीवीसी अगर आप लोग जा रहे हो, मान लीजिए असाद अहमद का सैंतीस परसेंट है, हिरोन खां का सत्ताईस परसेंट वीसी में, तो आप इनको बनाइए। बट एक से दो प्लेयर अगर आपको डिफरेंशियल लेने होंगे जो आपको वन साइडेड विनिंग करवा के देंगे, या आप डिफरेंशियल सीवीसी इनके साथ भी जा सकते हो इस मैच के अंदर, ठीक है। एक बार आपको मैं टीम प्रीव्यू की ओर लेके चलता हूँ, ठीक है। देखो गाइस, जो आपको ऑलराउंडर जो विकेट कीपर सेक्शन है यहाँ पर, ठीक है, अखिल और जय अब्बास में से आपको किसी एक को ट्राई करना है, ठीक है। दोनों को ट्राई मत करना, सिलेक्शन परसेंटेज दोनों का ही अच्छा है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखना, मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखो गाइस, यहाँ पर एक बार सीवीसी पे आप नज़र डाल लीजिए। ए महमूद के हम बात कर लेते हैं, यहाँ से चौबीस परसेंट है, हिरोन खान का तीस परसेंट कैप्टनसी में है, ठीक है। डिफरेंशियल मैं अपनी टीम में जाना चाहूँगा यहाँ पर ए मोहम्मद के साथ में, ठीक है। मेरे जो वीसी रहने वाला है वो ई हाशमी और जे हसन में से कोई एक रहेगा, ठीक है, जो कि मेरे को डिफरेंशियल विन करवा के देगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं ई हाशमी के साथ जाना चाहूँगा, ठीक है। फाइनल अपडेट जो भी होगा वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस फर्स्ट कमेंट सेक्शन में टॉप पर पिन किया हुआ मिलेगा, तो वहाँ से आप इजी में ज्वाइन कर पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद।